नमस्कार दोस्तों आसा करता हूं कि आप लोग काफी अच्छ होंगे दोस्तों आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम दो पॉइंट पे बात करेंगे सबसे पहला पॉइंट की सबसे बेस्ट डॉग फूट कौ सबसे कम बजट में अच्छा डॉग फूट कौन सा करेंगे कि आप अपने डॉग के लिए सबसे कम बजट में अच्छा डॉग फूट कौन सा के लिए दोस्तों वैसे तो मार्केट में बहुत साथ ट्याप के डॉग फूट है आपको अच्छा तरीकी से पता होगा जैसे कि वेगन लव फोकस कैने कि रॉयल कैने उसके बाद बहुत सारे आते हैं जैसे कि स्मार्ट हट पैडिग्री या फिर फर्मीनिया एनन डी बहुत साथ ट लोग पें विडियो बनाओंगा जिसमें सारे डॉप फूट लह में सारे डॉप फूट को में जितने बी डॉप फूट है सारे डॉप फूड है जिसका नाम है वेगन लब दोस्तों यह जो डॉग फूड है काफी कॉस्टली आता है लेकिन इसका रिजल्ट भी काफी अच्छा है दोस्तों इसके प्राइस हाई होने के बदर से बहुत साथ लोग इसको अफर्ड नहीं कर सकते हैं इसलिए मैं भी इसको रिकमेंड नहीं करता हूँ और दोस्तों यदि आपका पॉकेट अलाव करता है तो आप लोग इस डॉग फूड को खरीच सकते हो इसका रिजल्ट काफी बैतरीन है लेकिन मैं नॉर्मली लोगों को रिकमेंड नहीं करता हूँ क्योंकि इसका प्राइस काफी हाई है तो दोस्तों चलि सकते हो और तीसे नमर पर वो है रॉयल के लिनिन का रॉयल कैनिन का इसका यूसको यूज कर रहे है और उसके डॉब क पर आपको बताया है फोकस का और कैनीन करिक का लोस्ति दोंसेंнос कोई सिकाई अभी तक नहीं मिला है लेकिन जरॼकस का डॉफ फुड है इसमें बहुत साय लोग ने सिकायट किया एक लिए कि उनका दोग है उसको फोकस तेस्ट पसंद नहीं आता है या तो वह स्टार्टिंग में बहुत अच्छे तर के सिखाता इसका रिजल्ट काफी अच्छा है फिर तीसरे नमर पर मैं आपको बतला है था रॉयल करिंट का रॉयल करिंट में भी बहुत सारी लोगों ने सिकायद क्या कि उनके डॉप को भी इसका टेस्ट पसंद नहीं आता है लेकिन ये नेगली जीवल है बहुत ही कम लोगों ने इसक कोशन अब हम बात करते हैं सेकेंड पॉइंट पे कि आप बहुत ही कम बजट में सबसे बेस्ट डॉप फूट कौन सा खेल लो दोस्तों यहां पर आपको दो चीज़ सपोस करना है सपोस करो कि एक मोहन है और एक सोहन है मोहन अपने डॉप को सिर पैडिग्री ही खिला रहा ह करनी और सोहन अपने डॉप को कभी रॉयल करनीं कभी फोकस कभी वेगन लव कभी कभी फलाना कभी धिमका बार बार अपने डॉप का जो फूट है वो चेंज कर रहा है और वो पैडिग्री से अच्छा डॉप फूट हमेशा दे रहा है लेकिन दोस्तों मैं आपको बतलाओ कि जो मोहन का डॉट होगा ना वो काफी हेल्दी होगा काफी स्ट्रोंग होगा इन कमपेरीजन टू स्वहन दोस्तों एक चीज में आपको बतलाना चाहूंगा कि जो डॉट होता है उसमें बहुत सा टाप के इंग्रीडियेंट होते हैं यदि आप लोग अपने डॉट का ज में काफी अच्छा रिजल्ट मिलेगा दोस्तों यहां पर कुछ और यह सोचते होंगे कि अपने पपी को में अच्छा डॉट फूट खिलाओ तो दोस्तों यहां पर मैं आपको एक रिकमेंड कर सकता हूं कि आप अपने डॉट को जो स्टार्टर है वह अच्छे ब्रांट क कर सकते हो ठीक है तीनों का जो औरिजनल प्रोड़क्ट का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा आप लोग वहां से पर्चेस कर सकते हो दोस्तों यह तीनों हलका सब कोसली आता है फिर भी यह आपके डॉट के हेर के लिए उसके बॉन के लिए काफी अच्छा र लोग ऐसा सोचते हैं कि मैं अपने डॉट को लाइफ टाम तक डॉट दूंगा ऐसा भी में लोग को रिकमेंड नहीं करता हूं क्योंकि डॉट फूट में बहुत सारे ऐसे कैमिकल्स होते हैं जो डॉट को नुक्सान करेगा जैसे कि कुछ प्रिजर्वेटिव्स होते हैं ज उसके फूड में आप सप्लिमेंट्स एड़ कर सकते हो यह आपके डॉट के लिए काफी अच्छा रहेगा और उसका लाइफ स्पेंड भी काफी इंक्रीज होगा ठीक है तो यह टिप्स यह आप फोलू करते हो तो आपका डॉट काफी हेल्दी रहेगा एक्टिव रहेगा और बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट भी रहेगा जिससे कि वह दिखने में बहुत ज्यादा प्यारा लगेगा तो दोस्तों मैंने जितने भी डॉट का नाम आपको बतला है सारी डॉट का ओरिजिनल प्रोड़क का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा आप लोग उस अच्छा वीडियो लाके दूंग और दोस्तों साथी साथ इस वीडियो को लाइक भी जरू कर दे 2000 लाइक्स का एम है दोस्तों हम मिलते रहेंगे ऐसा ही बहुत सारी वीडियो में और दोस्तों आप लोग यह दी फर्स्ट टाइम इस चैनल पर आये हो तो इस चैनल को सब्स